दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका Namaste India news में। मैं हूं आपका दोस्त नवीन शर्मा। हम बात करें मौसम विभाग के लेटेस्ट अपडेट की। मौसम विभाग ने लेटेस्ट अपडेट जारी कर दिया है। मौसम विभाग के अनुसार एक से चार मई के लिए कैसा रहेगा मौसम, कहाँ आने वाला है चक्रवाती तूफान फेनी, साथ ही जानेंगे एक से चार मई तक के मौसम को। तो जानते हैं लेटेस्ट अपडेट को। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूँगा, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, वो बेल आइकन दबाएं जिससे अपडेट रहे आप देश की सभी कैटेगरी की अपडेट एवं अलर्ट खबरों से। चलते अपडेट की ओर। दोस्तों, फेनी को लेकर मौसम विभाग का अलर्ट फिर से जारी हो चुका है। खतरनाक तूफान में बदल सकता है चक्रवात। फेनी साइक्लोन की यदि बात करें तो चक्रवात फेनी को लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया है। मौसम विभाग के अनुसार यह गंभीर चक्रवाती तूफान दक्षिण पूर्व और बंगाल की दक्षिण पश्चिम की खाड़ी के ऊपर अगले छत्तीस घंटों के दौरान चक्रवाती तूफान और अधिक तीव्र होने की संभावनाएं हैं। दोस्तों, यह अलर्ट जो है सुबह भी जारी कर चुके हैं मौसम विभाग और इसको आगे बढ़ाते हुए और नए अपडेट भी उन्होंने जारी की है, जो जान लेते हैं। एक मई की शाम तक यह तूफान उत्तर पश्चिम की ओर बढ़ने की बहुत संभावनाएं हैं और इसके बाद फिर से उत्तर व उत्तर पूर्वी में ओडिशा तट की ओर आएगा। मौसम विभाग के अनुसार तीन और चार को तटीय ओडिशा और उत्तर तटीय आंध्र प्रदेश के आसपास के जिलों में कुछ स्थानों पर भारी बारिश की संभावनाएं हैं। साथ ही तीन और चार को पश्चिम बंगाल के तटीय जिलों में अलग अलग स्थानों पर भारी वर्षा के साथ अधिकांश स्थानों पर हल्की बारिश हो सकती है। गुरुवार तक खतरनाक चक्रवात का रूप ले सकता है तूफान। दोस्तों, अधिकारियों ने बताया है कि बुधवार तक यह तूफान बेहद खतरनाक चक्रवात का रूप ले सकता है। सरकार ने राष्ट्रीय आपदा मोचन बल एनडीआरएफ और भारतीय तटरक्षक बल को हाई अलर्ट पर रखा है। रात नौ बजे के बुलेटिन में आईएमडी के चक्रवात चेतावनी खंड ने बताया कि अभी तक यह तूफान श्रीलंका में त्रिंकोमाली से करीब 620 किलोमीटर पूर्व उत्तर पूर्वी और चेन्नई में 700 किलोमीटर पूर्व दक्षिण पूर्व तक, मछलीपट्टनम से 900 किलोमीटर दक्षिण पूर्व में स्थित है। बुलेटिन में कहा गया है कि इसके एक मई की शाम तक उत्तर पश्चिम की ओर बढ़ने की प्रबल संभावनाएं बनी हुई है। वहीं गृह मंत्रालय ने सोमवार को कहा है कि चक्रवात फेनी के कारण सोमवार शाम तक बहुत भयंकर चक्रवाती तूफान आने की आशंका के मद्देनजर राष्ट्रीय आपदा मोचन बल एनडीआरएफ और भारतीय तटरक्षक बल को हाई अलर्ट पर रख दिया गया है तथा मछुआरों को समुद्र में न जाने की सलाह भी दी गई है। गुरुवार तक यह तूफान बेहद खतरनाक चक्रवात का रूप ले सकता है और जिसके प्रभाव से संपूर्ण देश का मौसम जो है प्रभावित होगा। आपातकालीन स्थिति मामलों की देश की शीर्ष संस्था राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन समिति एनसीएमसी ने सोमवार को चक्रवात फोनी से उत्पन्न स्थिति का जायजा लिया और राज्य सरकार को तूफान से निपटने के लिए केंद्र सरकार की ओर से सभी सहायता मिलने का आश्वासन दे दिया है। गृह मंत्रालय ने कहा है कि राष्ट्रीय आपदा मोचन बल एनडीआरएफ और भारतीय तटरक्षक बल को हाई अलर्ट पर रखा है तथा मछुआरों को समुद्र में न जाने की सलाह भी दे दी गई है, क्योंकि चक्रवात फेनी के मंगलवार को बहुत तेज तूफान में परिवर्तित होने की प्रबल आशंकाएं बनी हुई है। यानी कि दोस्तों, कल एक मई को यह प्रबल रूप ले सकता है, जो कि चार मई तक चलता रहेगा। तमिलनाडु में फेनी का खतरा मंडराया। दोस्तों, आमतौर पर किसी चक्रवाती तूफान की हवाओं की गति 80 से 90 किलोमीटर प्रति घंटा होती है, जबकि हवा की रफ्तार 100 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ सकती है। अत्यंत भयंकारी चक्रवाती तूफान के मामलों में हवा की गति 170 से 180 किलोमीटर प्रति घंटे तक हो जाती है और यह एक सौ पंचानवे किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार तक भी जा सकती है। गुरुवार को उत्तर तटीय आंध्र प्रदेश और दक्षिण तटीय ओडिशा में कुछ स्थानों पर हल्की व मध्यम बारिश होने की संभावनाएं हैं और कैबिनेट सचिव पी के सिन्हा की अध्यक्षता में यह एनसीएमसी की टीम बैठक हुई और हालात का जायजा लिया गया। तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ओडिशा और पश्चिम बंगाल के मुख्य सचिव और प्रधान सचिव वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से बैठक में शामिल हुए। बैठक में केंद्रीय मंत्रालयों और संबंधित एजेंसियों को वरिष्ठ अधिकारियों भी, को भी शामिल किया गया। इसमें अभी राज्य सरकारों को अधिकारियों को चक्रवाती तूफान से उत्पन्न किसी भी स्थिति में निपटने के लिए अपनी पूरी तैयारी की पुष्टि की है। स्थिति पर करीब नजर रखा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निर्देश के बाद एनसीएससी की बैठक हुई। इस बीच ओडिशा सरकार के एक वरिष्ठ अधिकारी अधिकारी ने सोमवार को कहा कि संभावित चक्रवाती को मद्देनजर रखते हुए दक्षिण और राज्य तटीय जिलों में सतर्कता बरतनी चाहिए। हालांकि उन्होंने कहा है कि राज्य में चक्रवात की वजह से भूस्खलन की संभावनाएं नहीं है। अधिकारियों ने कहा है कि सभी 880 चक्रवात केंद्रों के अलावा ओडीआरएफ, ओडिशा आपदा त्वरित कार्रवाई बल की 20 इकाइयां व एनडीआरएफ की 12 इकाई और 335 अग्निशमन इकाइयों को भी अलर्ट पर रख दिया गया है। तो दोस्तों, लेटेस्ट अपडेट मौसम विभाग का एक से लेकर चार मई के लिए। इस वीडियो को आप शेयर करना बिल्कुल ना भूलें ताकि इन क्षेत्रों के लोग सावधान रह सके, सतर्क रह सके और अपने जो है सामान, जान माल की सुरक्षा कर सके। इस वीडियो में इतना ही, फिर आपके लिए उपस्थित होंगे नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। नमस्ते इंडिया।